Buddha BroadCast YouTube channel के सभी कल्याण मित्र दोबारा हम मिल रहे हैं और विशेष रूप से थोड़ी सी हंसी दिख रही है मेरे चेहरे के ऊपर, क्योंकि मैं एक दूसरा पार्ट लेकर आया हूँ। जैसे कल हमने एक कॉन्ग्रेचुलेशन दीदी और एक नारी सौ पे भारी, आज कुछ अलग करने की मैंने कोशिश की है और मुझे उससे मुझे आनंद मिल रहा है, खुशी मिल रही है, क्योंकि ये आपसे बात करते समय मुझे पूजनीय बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहब ने जो लिख कर रखा कि अगर ये हिंदू कोड बिल एक बार संसद में पास हो जाता है तो ये मेरे भारतवर्ष की हर एक नारी पुरुष के समान अपने हक और अपने स्वतंत्र विचारों को स्थापित करेगी। और कल का रिजल्ट, ममता दीदी का electionMamata दीदी के विरुद्ध किया हुआ कैंपेनिंग और ममता दीदी के विरुद्ध लड़ने वाले पुरुष वो कम से कम सौ लोग थे। प्राइम मिनिस्टर से लेकर होम मिनिस्टर, एक पार्टी के all India president, chief minister, member of parliament, बड़े-बड़े बॉलीवुड के एक्टर, सभी ने ताकत लगा दी और सभी के ताकत का परिणाम हमने कल देखा। तो मुझे लगा ये सौ लोग थे तो मुझे मैं इसके बारे में कुछ अलग देखता हूँ, सोचता हूँ। सौ पे भारी ये नारी और आज है सौ सुनार की एक दीदी की। सौ सुनार और एक दीदी। आप तो समझ गए होंगे कि सुनार कौन है। मैंने बहुत करीब से ये इलेक्शन देखा, एनालिसिस देखा, दीदी और दीदी का कैंपेनिंग देखा और दीदी के अगेंस्ट चला हुआ प्राइम मिनिस्टर मिस्टर मोदी और मिस्टर शाह, इनका भी कैंपेनिंग देखा। एज ए साइकोलॉजिस्ट मैं एक्सपर्ट और master in psychology, specialisation in psychology, social psychology specially, इस विषय पे जब भी मैं कुछ रिसर्च करता हूँ, देखता हूँ, और भारतवर्ष की ये सोसाइटी पचहत्तर साल का ये पूरा स्वतंत्र भारत का सफ़र, ये पूरे सफ़र में भारतवर्ष के पुरुषों ने इस प्रवास और इस सफ़र और इस लंबे अनुभव के स्तर पर अपने साथ स्त्री का दर्जा कभी समान देखा ही नहीं। आप देखिए, पीछे जाइए, आज भी देखिए कितने राज्यों में एज अ चीफ मिनिस्टर कितने पार्टियों ने किसी स्त्री को ये सम्मान दिया। क्या वो कैपेबल नहीं है? है, ज़रूर है, पर कभी लगा नहीं। चाहे वो कांग्रेस हो और चाहे वो नेशनल पार्टी बीजेपी हो या कोई रीजनल पार्टी हो, हर जगह कैंपेनिंग करने के लिए स्त्री चाहिए, भाषण करने के लिए स्त्री चाहिए, या ज़्यादा से ज़्यादा क्या लोगों की भीड़ जमा करने के लिए किसी फेमस नृत्यांगना को लेकर आइए, उसका नृत्य करिए, लोग इकट्ठे हो जाएंगे और फिर पुरुष आकर भाषण देगा, क्योंकि पुरुष के नाम से तो भीड़ जमा नहीं होगी। और जब पूरी पार्टी चुनकर आती है तो उस पार्टी का नेता चुना जाता है कोई पुरुष। क्यों कोई स्त्री नहीं चुनी जाती? क्या कारण है? और दीदी का सफ़र आप अगर देखिए, 20 साल तक कांग्रेस में रही और जब उनको लगा कि ये कांग्रेस की विचारधारा, केवल मैं स्त्री हूं, इस वजह से मुझे कोई अच्छा मंत्रालय नहीं दे पा रही है। जब पहली मंत्री बनी केंद्र में तो उनको खेल मिनिस्टर बना दिया, क्रीड़ा मंत्री बना दिया, और उनको लगा कि ये कोई काम करने वाला क्षेत्र नहीं है, मुझे मेरा मेरा कुछ अलग सोचना है। तो उन्होंने 12-14 महीने में उसको उसका त्याग पत्र दे दिया और उन्होंने कहा कि ये मानसिकता मुझे रास नहीं आएगी, कांग्रेस के लोगों की काम करने की धारणाएं बहुत ही गलत है। और उन्होंने खुद कांग्रेस से हटकर कुछ अलग करना करने की कोशिश की। उन्होंने युद्ध स्तर पर अपने तृणमूल कांग्रेस कांग्रेस को जन्म दिया और बढ़ाया, काम किया। और आज देखिए वो तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी है। तीसरी बार किसी बड़े पेड़ के नीचे अगर दूसरे पेड़ को बढ़ने की कोशिश आप करोगे तो वो बड़ा पेड़ उसको बढ़ने नहीं देगा, क्योंकि वो उसको तो लगेगा कि मैं सब कुछ तुझे दे रहा हूँ, छाँव दे रहा हूँ, धूप दे रहा हूँ, सब दे रहा हूँ, पर मेरे नीचे तो रहना है।
यही दीदी के साथ हुआ शुरू के ज़माने में। और उन्होंने देखा कि बड़े पेड़ के नीचे रहकर मेरी तो हाइट बढ़ने ही वाली नहीं है, मुझे हटना पड़ेगा। उन्होंने उस बड़े पेड़ के नीचे से हटकर अपना खुद का एक अस्तित्व बनाया और खुद के पार्टी का अस्तित्व खड़ा किया और तीसरी बार वो खुद मुख्यमंत्री बनी है। कभी आपने सुना है कि किसी नेशनल पार्टी ने एक स्त्री को इतना सम्मान दिया है कि वो तीन बार, चार बार वही राज्य की मुख्यमंत्री बने क्योंकि उनका काम अच्छा है? नहीं, क्योंकि यहाँ पे पुरुष और स्त्री ये वो जमाने भी था, आज भी है, और ये लोग ऐसे मानसिकताओं के लोग आगे भी लेकर जाएंगे। और आज ये कैंपेनिंग में हमने देखा कि मतलब हर एक पुरुष वेस्ट बंगाल का बीजेपी का स्टेट प्रेसिडेंट क्या-क्या कहने लगा दीदी के बारे में। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कितने लोगों ने क्रिटिसाइज किया, वर्ल्ड के मीडिया ने क्रिटिसाइज किया कि ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की भाषा नहीं हो सकती, होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की भाषा नहीं हो सकती, एक नेशनल पार्टी के अध्यक्ष की ये भाषा नहीं हो सकती। और क्या-क्या नहीं किया, ईडी, सीबीआई, क्या-क्या नहीं लगा दिया। एक बीच में मैंने एक इंटरव्यू देखा था, एक, एक बड़ी फेमस पर्सनालिटी है वेस्ट बंगाल से, लेडीज़, उन्होंने कहा कि अगर मुझे आप पूछोगे कि ये इतने सारे शब्दों का वार होने के बावजूद मैं कैसे खड़ी हूँ, तो मैं खड़ी नहीं रहूँगी, क्योंकि ये मेरे हर जगह स्त्री का अपमान करने वाली भाषा का यूज़ कर रहे थे। उसको हर्ट होगा, वो अपने रास्ते से भटक जाएगी, अपने रास्तों से कोसों दूर चली जाएगी। ये करने की हर एक मुमकिन कोशिश मोदी ने की, शाह ने की, नड्डा ने की, योगी ने की और सभी पुरुष वर्ग के लोगों ने की। कभी बीजेपी में काम करने वाले स्त्री को कभी लगा नहीं कि वो भी एक स्त्री है, मैं भी हूँ। और ऐसी भाषा अगर मेरे पक्ष के पार्टी के लोग एक स्त्री के बारे में सोचते हैं तो मेरे पार्टी की सोच क्या है नारी स्त्री के बारे में। मैं तो बड़ा ही परेशान हुआ था कि मिस्टर मोदी और उनके पार्टी का एक बहुत ही बड़ा सा टैगलाइन था, बच्ची पढ़ाओ मतलब क्या है? बढ़ाने के लिए, पढ़ाने के लिए, मतलब लड़की के बारे में ये सोचने के लिए एक टैगलाइन बनाते हो, उसका प्रचार करते हो और एक राज्य की कद्दावर और लड़हुए एक नारी के प्रति आपके विचार इस स्तर पर जाते हैं केवल सत्ता पाने के लिए। तो ये आपके विचार, आपकी सोच और आपकी करनी इसमें विरोधाभास दिखाते हैं। और ये इस समय RSS, BJP, prime minister of India, ये लेवल के स्तर पर कथनी और करनी ये दोनों में अंतर दिखा और इतना अंतर दिखा, इतना अंतर दिखा कि मुंह की खानी पड़ी। पूरे मैदान में आप कहीं दिखते ही नहीं हो। सौ सोनार चले गए पर एक लोहार ने ऐसे हथौड़ा मारा कि सोनार की कहाँ कुछ चली, कुछ दिखा ही नहीं। आप अगर मानते हो कि किसी स्त्री को कम लेखना है तो बाबा साहब ने उसे पूरा का पूरा स्वतंत्र देकर मुक्त किया है ऐसी सोच से। आप ऐसे सोच नहीं सकते। हर एक राज्य में एक ममता दीदी होनी चाहिए, हर एक पार्टी में एक ममता दीदी होनी चाहिए, क्योंकि किसी पार्टी की सोच अगर किसी स्त्री के बारे में नकारात्मक सोचेगी तो उसको रोकने की कोशिश वो वहाँ की ममता दीदी करेगी। हर जगह, महाराष्ट्र में एक ममता दीदी, गुजरात में एक ममता दीदी, दिल्ली में एक ममता दीदी, हरियाणा में एक ममता दीदी, मध्य प्रदेश में एक ममता दीदी होनी चाहिए। ये पुरुष प्रधान संस्कृति को जन्म देने वाले लोगों को सबसे बड़ा उत्तर है और ये बाबा साहब का सपना था। और ये बाबा साहब का सपना ममता दीदी के द्वारा, मुझे ज़रूरत, मुझे, मुझे कुछ लेना देना नहीं कि कौन मिनिस्टर बनेगा, को, किस, कौन सी पार्टी जीती, मुझे इतना लेना देना है कि ये बाबा साहब का सपना था कि एक दिन आएगा, एक समय आएगा कि जिस स्त्री को आप शूद्र कहते हो वो स्त्री आपके ऊपर राज करेगी, आपके साथ राज करेगी, आपके साथ खड़े होकर आदेश देने का काम करेगी। जिस स्त्री को आज अपना घूंघट उठाकर देखने की अनुमति नहीं, वही स्त्री आपको ऑर्डर देगी। और ये बाबा साहब का सपना ये इलेक्शन के थ्रू हमने नज़दीक से देखा। सारे सुनार चले गए और दीदी खुद लोहार बनी और लोहार की ऐसी पड़ी कि सोनार की कुछ चली ही नहीं। पैसा, सत्ता, सीबीआई, इलेक्शन कमीशन तक आपने छोड़ा नहीं, क्या बचा क्या था?
छोड़ने का? कुछ भी नहीं। फिर भी ममता दीदी ने अपना कद्दावर और लड़ने का मादा वहाँ पे दिखा दिया और सदियों तक सदियों तक जितने भी जनरेशन आएगी, जितनी भी जनरेशन ममता दीदी को फॉलो करेगी, उतने लोग सोचेंगे हाँ अगर तय किया तो सौ सुनार को भी एक लोहार का मिलेगा तो हम हरा सकते हैं। दीदी ने यहाँ पर लोहार का काम किया, दीदी लोहार बनी और पैसे वाले सुनार, संपत्ति वाले सोनार, सत्ता वाले सोनार, सबको मुंह की खानी यहाँ तक कर दी। मैं दीदी को सैल्यूट करता हूँ आज कि आप लड़ी, आप जीती और दुनिया को दिखा दिया। सौ लोग अलग और एक नारी अलग। आपके इस जिद्द को, आपके इस लड़ाई को, आपके इस युद्ध करने वाली युद्ध नीति को मैं सलाम करता हूँ और अपेक्षा करता हूँ कि बाबा साहब का इस महान हिंदू कोडबिल का सपना आपके ज़रिए पूरा होगा और आपको देखकर और दीदी और लोहार और दीदी पैदा होएगी, हो जाएगी और एक दिन आएगा कि हर पार्टी में अपने नारी के बारे में सोचने का एक एक मन बनेगा और वो मन बनाने की शुरुआत आपके इस महान इलेक्शन युद्ध स्तर पे जो आपने लड़ा उससे हो जाएगी। Buddha BroadCast यूट्यूब चैनल के सभी श्रोतागण, आप सभी के प्रति मेरा अनुमोदन, मंगल मैत्री और दीदी के प्रति मेरी मंगल मैत्री। कांग्रेस दीदी, आपको मेरा बहुत बहुत बड़ा आशीर्वाद और मंगल मैत्री देता हूँ। आगे काम करिए, आपका सपोर्ट दुनिया करेगी, दुनिया करेगी।